e-PG Pathshala में आपका स्वागत है। मैं प्रोफेसर श्रवण कुमार मीणा, हिंदी विभाग, जयनारायण व्यास विश्वविद्यालय जोधपुर, राजस्थान। आज आपके साथ प्रश्न पत्र मध्यकालीन कविता दो के अंतर्गत Sagun Bhakti-Kavya दार्शनिक एवं सामाजिक आधार विषय पर मैं चर्चा करूंगा। इस पाठ के अध्ययन के उपरांत आप जो समझ सकेंगे वो इस प्रकार है। Sagun Bhakti-Kavya और विभिन्न दार्शनिक मतों के पारस्परिक संबंधों को आप समझ सकेंगे। Sagun Bhakti-Kavya के विभिन्न रूपों के दार्शनिक आधार जान सकेंगे। Sagun Bhakti-Kavya के सामाजिक आधार को पहचान सकेंगे। राम और कृष्ण भक्ति काव्य के सामाजिक आधारों की तुलना कर सकेंगे और भक्ति काव्य तथा समाज से के संबंध की तुलना अन्य दौर के साहित्य और समाज के संबंध से कर सकेंगे। साहित्य में दर्शन हमेशा शामिल रहता है। भक्ति काव्य में दर्शन के अनेक रूप अनुगम्फित मिलते हैं। सगुण भक्ति के दो मुख्य रूपों राम और कृष्ण भक्ति के मूल में राम और कृष्ण भक्ति का मूल दर्शन अंतर्निहित है। Sagun Bhakti-Kavya को भली भांति समझने के लिए उसके दार्शनिक आधार को समझना बहुत आवश्यक है। दर्शन और साहित्य एक निश्चित तरह की सामाजिक संरचना की उपज है, होता है। निर्गुण भक्ति और सगुण भक्ति अलग-अलग विशेषताओं वाले समाज की उपज है। जहाँ सगुण भक्ति तथाकथित उच्च वर्ग से संबंध रखती हैं, या हम ये कह सकते हैं कि जो निर्गुण भक्ति है वो संतों के लेखन से निस्सृत है और वो ख़ास तौर से समाज के निचले तबके को आधार बना करके लिखी गई है। उनकी स्वीकृति पर उनके सामाजिक आधार का प्रभाव निश्चित रूप से झलकता है। ऐसे में ये जानना जरूरी है कि सगुण भक्ति के विभिन्न रूप किन दार्शनिक मतों पर आधारित है और इनमें क्या समानता और भिन्नता है, ये किस समाज की उपज है, इन्हें समाज के किस हिस्से में लोकप्रियता मिली तथा भक्ति काव्य के सामाजिक और दार्शनिक आधार को पहचानने की कोशिश किस रूप में सामने आई है। Sagun Bhakti-Kavya के दार्शनिक एवं सामाजिक आधार के इन्हीं बिंदुओं पर मैं यहाँ अभी आपके सामने विचार करूँगा। Sagun भक्ति काव्य के जो दार्शनिक आधार है, अगर उस पर हम दृष्टिपात करें तो मध्यकालीन भारत की आर्थिक, राजनीतिक, सामाजिक, सांस्कृतिक और धार्मिक परिस्थितियों ने भक्ति आंदोलन की पृष्ठभूमि बनाई, क्योंकि तत्कालीन भारत का जो सामाजिक परिवेश था समाज की जो स्थिति थी, हमारे यहाँ की जो राजनीतिक व्यवस्था थी और सामाजिक जो स्थितियाँ थी या जो धार्मिक स्थितियाँ थी, वो भक्ति कालीन साहित्य का आधार बनती है। दक्षिण से आई भक्ति उत्तर में व्यापक रूप से फैली। द्राविड़ उपजी भक्ति लाए रामानंद, ये उक्ति जग जाहिर है। इसका एक कारण उसका दृढ़ दार्शनिक आधार था। भक्ति काव्य दर्शन के तत्व और साधना पद्धति का सीधा अनुवाद नहीं है, उसकी व्यवहारिक स्वीकृति है। निर्गुण और Sagun Bhakti-Kavya ने अपने दार्शनिक आधारों का स्पष्ट संकेत करते हुए सगुण भक्ति की दोनों प्रमुख शाखाओं में दृढ़ दार्शनिक सिद्धांत से वो परिपूर्ण दिखाई पड़ती है। इसके दार्शनिक आधार के स्रोत के रूप में आलवारों के साहित्य की पहचान की जा सकती है। इन्होंने अपने जीवन और साहित्य द्वारा बताया कि भक्ति का मार्ग सबके लिए सुलभ है। इसमें ब्राह्मण और शूद्र, पुरुष और स्त्री, बालक और वृद्ध सबको एक समान अधिकार है। ये मानते थे कि ईश्वर के तीन रूपों में विष्णु श्रेष्ठ और परम सत्य है। उनकी एकांतिक भक्ति मोक्ष दिलाने वाली है। सभी को किसी फल की इच्छा के बिना अपना कर्तव्य करना चाहिए। गीता में भी कहा गया, कर्मण्यवादी के रस्तु माँ फलेषु कदाचन, यानी फल की इच्छा ना करें, कर्म करें। ईश्वर को इंद्रिय और बुद्धि के बजाय प्रेम में पाना सहज है, इसलिए प्रेम भक्ति पर जोर दिया गया। आलवारों ने प्रेम से ईश्वर तक पहुंचने का रास्ता दिखाया। उसी समय इस भक्ति मार्ग को तर्क और युक्ति के सहारे प्रतिष्ठित करने वाला आचार्य वर्ग भी हमारे सामने आता है। आचार्यों ने माया का खंडन किया और ज्ञान की अपेक्षा भक्ति की सरलता का प्रतिपादन किया। इस तरह भक्ति आनंदानुभव और तत्व चिंतन दोनों आयामों के साथ विकसित होती गई। कर्नाटक में रामानुज ने विशिष्टाद्वैतवाद नामक विशिष्टाद्वैत नामक भक्ति दर्शन का प्रवर्तन किया, जो रामानंद के जरिए हिंदी सगुण भक्ति काव्य में संचरित हुआ। रामानंद ने रामानुज के विशिष्टाद्वैत को थोड़े परिवर्तन के साथ अपना कर राम भक्ति को आधार दिया, तो वल्लभाचार्य के शुद्धाद्वैत ने कृष्ण की पुष्टि मार्गीय भक्ति का प्रवर्तन किया। इसके अतिरिक्त सगुण भक्ति के प्रमुख दार्शनिक संप्रदायों में ब्रह्म संप्रदाय, मध्वाचार्य, सनकादि संप्रदाय, निम्बार्क, रुद्र संप्रदाय, विष्णु स्वामी, राधा वल्लभी संप्रदाय, हित हरिवंश आदि को हम शामिल कर सकते हैं। कृष्ण भक्ति काव्य के अन्य दर्शन सैद्धांतिक रूप में कुछ भिन्नता के बावजूद व्यवहारिक रूप में शुद्धाद्वैत के समान ही हमारे सामने आते हैं। आचार्य शुक्ल लिखते हैं कि सब संप्रदायों में कृष्ण भक्त भगवत में वर्णित कृष्ण की ब्रजलीला को लेकर चले, क्योंकि उन्होंने अपनी प्रेम लक्षणा भक्ति के लिए कृष्ण का मधुर रूप ही पर्याप्त समझा।
महत्व की भावना से उत्पन्न श्रद्धा या पूज्य बुद्धि का वियोग छोड़ देने के कारण कृष्ण के लोक रक्षक और धर्म संस्थापक स्वरूप को सामने रखने की आवश्यकता उन्होंने नहीं समझी। यह कहने का अर्थ ये है कि यहाँ कृष्ण का लोक रक्षक पक्ष उजागर नहीं हुआ, उनका प्रेम स्वरूप यहाँ पर उजागर होता है, जो कृष्ण का मधुर स्वरूप है। राम भक्ति काव्य और विशिष्टाद्वैतवाद की यदि हम बात करें तो हिंदी साहित्य के राम भक्ति काव्य का दार्शनिक आधार विशिष्टाद्वैत है। हिंदी क्षेत्र में विशिष्टाद्वैत रामानंद के मत के रूप में प्रसारित होता है। रामानंद ने रामानुज द्वारा परिवर्तित विशिष्टाद्वैत को थोड़े बहुत परिवर्तनों के साथ अपनाया था। हिंदी साहित्य का इतिहास में रामचंद्र शुक्ल इसका उल्लेख करते हुए कहते हैं कि जगत प्रसिद्ध स्वामी शंकराचार्य जी ने जिस अद्वैतवाद का निरूपण किया था वह भक्ति के सन्निवेश के उपयुक्त नहीं था, यद्यपि उसमें ब्रह्म की व्यवहारिक सगुण सत्ता का भी स्वीकार था, पर सम्यक प्रसार के लिए जैसे दृढ़ आधार की आवश्यकता थी वैसा दृढ़ आधार स्वामी रामानुजाचार्य जी में, जो लगभग संवत एक हज़ार तिहत्तर के आसपास खड़ा किया गया था, उसमें था। उनके विशिष्टाद्वैत के अनुसार चिद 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 विशिष्ट ब्रह्म के ही अंश जगत के सारे प्राणी हैं, जो उसी से उत्पन्न होते हैं और उसी में लीन होते हैं। अतः इन जीवों के लिए उद्धार का मार्ग यही है कि वे भक्ति द्वारा उस अंशी का सामीप्य लाभ करने का यत्न करें। रामानुज जी के श्री संप्रदाय में विष्णु या नारायण की उपासना की जाती थी। रामानंद ने उपासना के लिए बैकुंठ में रहने वाले विष्णु के बजाय लोक में लीला करने वाले अवतार राम का रूप अपनाया। उनके सिद्धांत के अनुसार सभी मनुष्य सर्वसुलभ सगुण भक्ति के अधिकारी हैं। भक्ति मार्ग में देश, वर्ण, जाति का भेद आदि विचारणीय नहीं है। समाज के लिए वर्ण और आश्रम की व्यवस्था मान्य है। विभिन्न वर्णों के लिए भिन्न भिन्न कर्मों की योजना की गई, किंतु उपासना के क्षेत्र में सबका समान अधिकार है। भक्ति में किसी तरह का लौकिक प्रतिबंध नहीं है। विशिष्टाद्वैत सिद्धांत का आभास तुलसी की रचनाओं में सहज ही हो जाता है। वे भक्ति को अन्न जल की तरह सबके लिए सुलभ मानते हैं। तुलसीदास जी कहते हैं, निगम अगम साहब सुगम राम सांचिली चाहा, अंबु असन अवलोकियत सुलभ सबही जगमहा। यानी तुलसीदास जी भक्ति को सबके लिए सर्वसुलभ मानते हैं। रामचंद्र शुक्ल ने रामचरित मानस में विशेषता द्वैतवास का आभास दिए जाने का उल्लेख किया और इसी प्रस्तावना के भीतर तुलसी ने अपनी उपासना के अनुकूल विशिष्टाद्वैत सिद्धांत का आभास भी यह कहकर स्वीकार कर दिया, यह कहकर स्वीकार किया कि सिया राम मैं सब जग जानी, करो प्रणाम जोरी जुग पानी।
जगत को केवल राम में न कहकर उन्होंने सिया राम में कहा। सीता यहाँ पर प्रकृति स्वरूप है और राम यहाँ ब्रह्म स्वरूप है। प्रकृति अचित पक्ष है और ब्रह्म यहाँ चित्त पक्ष है। अतः परमार्थिक सत्ता चिद चिद विशिष्ट है, ये स्पष्ट झलकता है कि चित्त और अचित वस्तुतः एक ही है। इसका निर्देश उन्होंने ये कहकर के किया कि गिरा अर्थ जल बीच सम कहियत भिन्न न भिन्न, बंदो सीता राम पद जिन्हि परम प्रिय खिन्न। ये कहकर के तुलसीदास जी जो है उसको निर्देशित करते हैं। कृष्ण भक्ति काव्य और शुद्धाद्वैतवाद की यदि मैं बात करूँ तो हिंदी साहित्य के कृष्ण भक्ति काव्य की सबसे प्रबल धारा का दार्शनिक आधार शुद्धाद्वैत है। इसका प्रवर्तन आचार्य वल्लभ ने किया था। सूर सागर आदि कृष्ण भक्ति काव्य की मुख्य रचनाओं में शुद्धाद्वैत के सिद्धांत और साधना पद्धति को अपनाया गया। इन रचनाओं में लीला पर अत्यंत बल दिया जाने का कारण इसी दर्शन में निहित है। रामचंद्र शुक्ल ने वल्लभाचार्य के दर्शन को स्पष्ट करते हुए लिखा कि शंकर ने न केवल निरूपा, निरू, निर्गुण ब्रह्म की परमार्थिक सत्ता को स्वीकार किया, वल्लभ ने ब्रह्म में सब धर्म माने हैं। सारी सृष्टि को उन्होंने लीला के लिए ब्रह्म की आत्मकृति कहा है। अपने को अंश रूप जीवों में बिखराना ब्रह्म की लीला मात्र है। अक्सर ब्रह्म आविर्भाव तिरोभाव की अपनी अचिंत्य शक्ति से जगत के रूप में परिणित भी होता है और उसके परे भी रहता है। वह अपने सत्य, चित्त और आनंद इन तीनों स्वरूपों का आविर्भाव और तिरोभाव करता है। जीव में सत और चित्त का आविर्भाव रहता है, पर आनंद का तिरोभाव रहता है। जड़ में केवल सत का आविर्भाव रहता है, चित्त और आनंद दोनों का तिरोभाव रहता है। उनकी दृष्टि में माया कोई वस्तु नहीं है। श्री कृष्ण ही परम ब्रह्म है, जो दिव्य गुणों से संपन्न होकर पुरुषोत्तम कहलाते हैं। आनंद का पूर्ण आविर्भाव इसी पुरुषोत्तम रूप में रहता है, अतः यही श्रेष्ठ रूप है। पुरुषोत्तम कृष्ण की सब लीलाएँ नित्य हैं। वे अपने भक्तों के लिए व्यापक कुंठा में, जो विष्णु के वैकुंठ से ऊपर की हैं, अनेक प्रकार की क्रीड़ाएँ करते रहते हैं। गोलोक इसी व्यापी वैकुंठ का एक खंड है, जिसमें नित्य रूप में यमुना, वृंदावन, निकुंज इत्यादि सब कुछ है। भगवान इसी नित्य लीला सृष्टि में प्रवेश करना ही जीव की सबसे उत्तम गति मानते हैं। शंकर के विपरीत वल्लभ ने सगुण को ईश्वर का असली या व्यवहारिक रूप कहा है। निर्गुण ईश्वर का तिरोहित रूप है। भक्ति के लिए उन्होंने केवल प्रेम लक्षणा भक्ति को चुना। प्रेम साधना में लोक मर्यादा और वेद मर्यादा दोनों का त्याग उचित है। जीव ईश्वर का अनुग्रह करने पर ही प्रेम लक्षणा भक्ति की ओर प्रवृत्त होता है। वल्लभ ने इसी अनु, इस अनुग्रह होने को पुष्टि कहा है और अपने भक्ति मार्ग को पुष्टि मार्ग। उनके अनुसार जीव तीन प्रकार के होते हैं।
पुष्टि जीव, मर्यादा जीव और प्रवाह जीव। पुष्टि जीव वो कहते हैं कि इन्हें केवल भगवान के अनुग्रह पर ही भरोसा होता है और ये ये नित्य लीला में प्रवेश पाते हैं। जो नित्य लीला में प्रवेश पाते हैं उसको वो पुष्टि जीव कहते हैं। जो वेद विधियों का अनुसरण करते हैं और स्वर्ग आदि लोक को प्राप्त करते हैं उसको मर्यादा जीव कहा है। और जो संसार के प्रवाह में पड़े रहते हैं और सांसारिक सुखों की प्राप्ति में डूबे रहते हैं उन्हें प्रवाह जीव कहा है। ये सूरसागर में वल्लभाचार्य के दर्शन की रससिक्त प्रस्तुति मिलती है। सूरदास को पुष्टि मार्ग का जहाज़ भी हम सब कहते हैं। उन्होंने वल्लभ संप्रदाय की मान्यताओं के अनुसार राधा को स्वकीया के रूप में चित्रित किया और राधा कृष्ण की रासलीला सात्वत चलती रहती है। वहाँ कृष्ण राधा नहीं, राधा कृष्ण है। नित्य धाम वृंदावन श्याम, नित्य रूप राधा ब्रज धाम, नित्य राम जल रास जल नित्य विहार, नित्य मान खंडिता विसार। ब्रह्म रूपी यही करतार, कारणहार त्रिभुवन संसार। यानी रासलीला के जो रूप है कृष्ण का, उस रूप में वो ये कहते हैं कि त्रिभुवन जो है संसार के से मुक्ति का यही एक आधार है। सूर्य ने व्यापी बैकुंठ के इस रास रस को सर्वश्रेष्ठ बताया है। इसके लिए बैकुंठ निवासी विष्णु भी लालायित रहते हैं। वो सूर सूरदास जी कहते हैं कि मुरली धुन बैकुंठ गई, नारायण कमला सुनी दंपति अति रुचि हृदय भई। कृष्ण की लीलाओं में शामिल होने और उसे देखते रहने के आगे भक्त मोक्ष को भी तुच्छ मानते हैं। सूरदास लिखते हैं कि सेवत सुलभ श्याम सुंदर को मुक्ति से सेवत सुलभ श्याम सुंदर को मुक्ति रही हम चारी, हम सालोक के सारूप्य सायोज्य रहत समीप सदाई। निर्गुण मत का खंडन और सगुण की स्थापना का वल्लभाचार्य के प्रयास की समानता सूरसागर में गोपी ऊधो संवाद के रूप में विस्तार से मिलती है। ब्रह्म प्रकृति की एकता की स्थापना, अविद्या माया के प्रभाव से जीव का ब्रह्म में पड़ना, विद्या माया के सहारे अपना स्वरूप पहचानना, कृष्ण लीला में अपना शुद्ध बुद्ध भुलाना आदि दार्शनिक सिद्धांत कृष्ण काव्य में रचे बसे हमें मिलते हैं। Sagun Bhakti-Kavya के अगर हम सामाजिक आधारों की चर्चा करें तो Sagun Bhakti-Kavya व्यापक सामाजिक आधारों वाला काव्य है। मोटे तौर पर यह वर्णाश्रम व्यवस्था का समर्थन करता है। कर्म कांडों में विश्वास रखने वाले ईश्वर के सगुण रूप तथा अवतारों में आस्था रखने वाले समाज का काव्य है। भक्ति के धरातल पर सगुण भक्ति ने मानव मात्र को स्वीकार किया। राम भक्ति और कृष्ण भक्ति काव्य में दार्शनिक स्तर पर भक्ति का द्वार सबके लिए खुला दिखाई पड़ता है। रचनात्मक साहित्य में भी ये सिद्धांत लागू किया गया है।
भक्ति का अधिकारी होने में वर्ग, जाति, देश का भेद नहीं रहता, किंतु इसका अर्थ ये नहीं है कि इसमें वर्णाश्रम या जाति आधारित सामाजिक व्यवस्था का विरोध मिलता है, बल्कि जाति और वर्ण का विरोध करने वालों को सगुण साहित्य में खरी खोटी सुनाई गई है। सामाजिक स्तर पर सगुण साहित्य सामाजिक भेद को स्वीकार करता है और बढ़ावा देता है, मगर भक्ति के स्तर पर वह सबका स्वागत करता है। भक्ति का अधिकारी सबको मानना सगुण साहित्य के सामाजिक सरोकारों की विशेषता है। सबको समान न मानना उसकी सीमा उसकी सीमा है। राम और कृष्ण काव्य दोनों सगुण मत के अंतर्गत है। दोनों के सरोकारों में भी मोटे तौर पर समानता है, किंतु कुछ अंतर भी है। मसलन, कवियों के स्तर पर कृष्ण काव्य में मुसलमान और स्त्री वर्ग से भी कृष्ण भक्ति कवि हुए हैं, किंतु राम भक्ति में दलित के साथ ही इन वर्गों की कोई का, इन वर्गों का कोई कवि नहीं हुआ है। राम भक्ति काव्य का जो समाज है, अगर राम भक्ति काव्य के समाज पर हम दृष्टिपात करें तो हम पाएँगे कि राम भक्ति काव्य का Samajik Aadhar मुख्यतः उच्च वर्ण और जाति के हिंदुओं को तैयार के द्वारा तैयार हुआ है। वह सामंती मूल्यों का आदर्श स्वरूप प्रस्तुत करता है। राम काव्य के सर्वश्रेष्ठ कवि तुलसीदास ने अपनी रचनाओं में राम राज्य के रूप में सपनों का समाज निर्मित किया है। रामचरितमानस के उत्तरकांड में वर्णित राम राज्य में किसी से कोई बैर नहीं रखता, विषमताएँ समाप्त हो गई है, लोग वर्णाश्रम और वेदों के बनाए अपने धर्म पर चलने वाले हैं। दैहिक, देविक और भौतिक ताप से राम राज्य मुक्त है, अल्प मृत्यु नहीं होती है, कोई दरिद्र या दीन नहीं है। तुलसीदास कहते हैं, नहीं दरिद्र को दुखी न दीना, नहीं को अबुध न लक्षण हीना। इस राज में सभी उदार, परोपकारी और ब्राह्मणों की पूजा करने वाले हैं। एक नारी व्रत पुरुष हैं और स्त्रियाँ प्रतिव्रता है। राम राज्य को आदर्श रूप में निर्मित करने वाले राम काव्य की कुछ बड़ी सीमाएँ भी हैं। स्त्रियों, दलितों, मुसलमानों आदि के प्रति उनमें व्यक्त दृष्टिकोण आधुनिक दृष्टि से आपत्तिजनक माना जा सकता है। स्त्री और दलित भी राम से जुड़ते हैं तो श्रेष्ठ बन जाते हैं, अन्यथा वे हीन है। राम काव्य भक्ति के स्तर पर मानव मात्र को अपनाने वाला काव्य है। समाज निर्माण के स्तर पर वह जाति आधारित भेदभाव को नष्ट करने के लिए जाति को नष्ट करने की मांग करने वाला काव्य नहीं है। कहने का आशय यह है कि राम काव्य में जातिगत भेद और वर्णगत भेद यथावत कायम है। वह जातिगत अन्याय को सामंजस्य और सामंती मर्यादा को निभाने के जरिए मिटाने की कोशिश करने वाला काव्य है, यानी वो उसको दबा देता है। अन्याय और शोषण को, जातिगत जो अन्याय और शोषण है उसको राम काव्य में दबाए जाने की कोशिश है। उसके सामाजिक सरोकार विशिष्टाद्वैत के दार्शनिक सिद्धांतों के मेल में है। रामानंद के सिद्धांतों के सामाजिक सरोकार के बारे में रामचंद्र शुक्ल लिखते हैं, शुक्ल जी लिखते हैं कि भक्ति मार्ग में इनकी उदारता का अभिप्राय ये कदापि नहीं है जैसा कि कुछ लोग समझा और कहा करते हैं कि रामानंद जी वर्णाश्रम के विरोधी थे, समाज के लिए वर्ण और आश्रम की व्यवस्था मानते हुए भी भिन्न भिन्न कर्तव्यों की योजना स्वीकार करते थे। केवल उपासना के क्षेत्र में उन्होंने सबका समान अधिकार स्वीकार किया है। भक्ति में कोई लौकिक प्रतिबंध नहीं, मगर सामाजिक स्तर पर शास्त्रीय मर्यादा शास्त्रीय मर्यादा का स्वीकार वाला रामानंद का सिद्धांत तुलसीदास के राम राज्य के आदर्श में शामिल है। उन्होंने लिखा है, वर्णाश्रम निज निज धर्म बनिरत वेद पथ लोग, चलही सदा पावही सुखही नहीं भय शोक। यानी वो ये स्थापित करना चाहते हैं कि वर्णाश्रम व्यवस्था का और उस धर्म का पालन करने वाले लोग हमेशा सुख से जीवन जी सकते हैं और उनको किसी तरह का दुख नहीं होता। स्त्रियों के प्रति भी तुलसीदास जी की लगभग एक अलग दृष्टि है। वो तुलसीदास जी की दृष्टि मर्म स्पर्शी भी है, नकारात्मकता, नकारात्मक भी है। तुलसी की स्त्रियों के प्रति कई स्थानों पर नकारात्मक दृष्टि उभर करके आती है। तुलसी स्त्रियों को अवगुणों की खान और बुराइयों की जड़ मानते हैं। तुलसी ये भी लिखते हैं कि पति की सेवा, चाहे पति जैसा भी हो, ही उसका धर्म है। तुलसीदास कहते हैं कि सहज अपावन नार, पति सेवत सुभगति लहे, जस गावत श्रुति चार, अजहु तुलसी हरिये पिए। तुलसीदास जी मानते हैं कि स्वतंत्रता में नारी बिगड़ जाती है, इसलिए उसे किसी पुरुष के अधीन रहना चाहिए। इस कारण कुछ आलोचक कहते हैं कि तुलसी ने राम काव्य से जोड़कर सीता को तुलसी ने राम काव्य से जोड़कर सीता का जो रूप प्रस्तुत किया है, वह स्त्री को उच्चतम सोपान पर आसीन करने वाला है। तुलसी की स्त्री दृष्टि के कुछ सकारात्मक पक्ष भी वे सभी की पराधीनता और पराधीनता की पीड़ा को समझते हैं। कत विद सृज नारी जगमाही, पराधीन सपने हूँ सुख नहीं। स्त्री की ही तरह राम काव्य की दलित दृष्टि भी सामाजिक असमानता को बढ़ावा देने वाली। तुलसी को शूद्रों का खुद को ब्रह्मज्ञानी कहकर ब्राह्मणों की बराबरी करना नहीं पाता और वो इसे कलिकाल का लक्षण मानते हैं। तुलसीदास कहते हैं, खासतौर से दलितों के संदर्भ में, बाद ही शूद्र द्विजन है, सन हम तुम्हें ते कछु घाटी, जान ब्रह्म सो विप्रवर, आंखें देख वही डाटी। मुक्तिबोध राम काव्य की इस दृष्टि को पुराण पंथी वर्णाश्रम धर्मी सामाजिक व्यवस्था की स्थापना करने वाला मानते हैं। कहने का आशय ये कि मुक्तिबोध तुलसीदास की दृष्टि का एक तरह से विरोध करते हैं। राम काव्य और तुलसी के सामाजिक सरोकारों की आलोचना करते हुए उन्होंने लिखा है कि तुलसीदास ने भी निम्न जातीय भक्ति स्वीकार की, किंतु उसको अपना सामाजिक दायरा बतला दिया। निर्गुण मतवाद के जनोन्मुख रूप और उसकी क्रांतिकारी जातिवाद विरोधी भूमिका के विरुद्ध तुलसीदास ने पुराण मतवादी स्वरूप प्रस्तुत किया। निर्गुण मतवादियों का ईश्वर एक था, किंतु अब तुलसीदास ने मनोजगत में परम ब्रह्म के निर्गुण स्वरूप के बावजूद सगुण ईश्वर के सारा समाज और उसकी व्यवस्था को जातिवाद, वर्णाश्रम, धर्म पर आधारित था, वो उत्पन्न की। राम निषाद और गुह्य का आलिंगन कर सकते थे, किंतु निषाद और गुह्य ब्राह्मण का अपमान कैसे कर सकते थे?
इसके बावजूद व्यापक जन समुदाय तक राम काव्य की व्याप्ति का कारण उसमें उस समय के प्रश्नों और उनके हल की झलक है। तुलसी का काल कलिकाल सबको दुखी करने वाला है। माँ बाप किसी तरह उदर भरने की शिक्षा देने लगे हैं। लंपट, कपटी और व्यभिचारी लोग ज्ञानी हो गए हैं। लाचा, लबार वक्ता हो गए हैं। राजा पापी हो गए हैं। बार बार अकाल पड़ता है, लोग भूखों मरते हैं। पारिवारिक संबंधों पर कलयुग का घातक प्रभाव बताते हुए तुलसीदास जी कहते हैं, कुलबंती निकारही नारी सती, गृह आनी चेरी निबेरी गति। सुत मानही मातु पिता तबलों, अब लालन दीख नहीं जबलों। ऐसे कलिकाल के समाज में के समक्ष तुलसी ने राम के रूप में अपना आदर्श नायक रखा। राम के आदर्श पुत्र, राम ने आदर्श पुत्र, आदर्श भाई, आदर्श पति, सखा, स्वामी और एक राजा की भूमिका निभाई है। राम राज कलयुग के त्रिविध तापों का समाधान लेकर के आता है। इस विराट छवि में भारतीय समाज पर गहरा प्रभाव छोड़ा था। राम काव्य समाज के बड़े हिस्से का मार्गदर्शक बनता है। अब मैं बात करता हूँ कृष्ण भक्ति काव्य और समाज। भक्ति काव्य सामंती सामाजिक व्यवस्था की जकड़न से मुक्ति की आकांक्षा का काव्य है। कृष्ण भक्ति काव्य में भी सामंती मूल्यों के प्रति विद्रोह दिखाई पड़ता है। हिंदी के आलोचक मैनेजर पांडे कहते हैं कि सूर द्वारा प्रेम के सहज मानवीय और उदात्त स्वरूप का चित्रण करने को सामंती मूल्यों का विरोधी बताते हैं और वो कहते हैं कि सूरदास के काव्य में कृष्ण से राधा और दूसरी गोपियों का प्रेम सामंती नैतिकता के बंधनों से मुक्त होता है, मुक्त प्रेम है। उन्मुक्त प्रेम की वह कल्पना और मानवीय संबंध के रूप में उसके विकास का चित्रण प्रेम और विवाह संबंधी सामंती दृष्टिकोण का विरोध है। कृष्ण काव्य में प्रेम और श्रृंगार के रूप में सार्वभौमिक मानवीय मूल्यों को प्रश्रय देने के रूप में भी सामाजिक सरोकार की पहचान की जा सकती है। इसके साथ ही कृष्ण के बाल, किशोर और युवा रूप के चारों ओर मिलने वाला समाज भी उसे अपनी समूह को सीधा जोड़ता है। ब्रिज में गोपालक हैं और किसान भी है, बालक बालिकाएँ भी है और पुरुष स्त्रियाँ भी है। कृष्ण काव्य इन सबकी आकांक्षा और यथार्थ को अभिव्यक्ति देने वाला काव्य है। स्त्री के स्वतंत्र रूप के चित्रण की दृष्टि से सूर साहित्य संत और राम काव्य के आगे का काव्य है। मैनेजर पांडे सूर की स्त्री चित्रण की विशेषताएँ बताते हुए लिखते हैं कि Sagun Bhakti-Kavya में स्त्री सामंती रूढ़ियों में जकड़ी हुई है, लेकिन सूरदास के काव्य में स्त्री का सहज, स्वतंत्र और तेजस्वी रूप मिलता है, जो प्रेम के अलावा लोक और वेद के किसी बंधन को नहीं मानती। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने राम काव्य में सामाजिक सरोकारों को सबसे बेहतर माना था।
उन्हें कृष्ण काव्य निराले आनंद लोक की सृष्टि करने वाला लगा था। मैनेजर पांडे इसकी आलोचना करते हुए सूर साहित्य का किसानों से गहरे सरोकार का उल्लेख करते हैं। वे लिखते हैं कि हिंदी आलोचना में ये बात फैली हुई है कि सूरदास अपने समय के समाज से बेखबर, अपने भाव में मग्न रहने वाले कवि हैं। इस पुस्तक के अंतिम अध्याय के पाठ में देखेंगे कि सूर की कविता में लोक चिंता के अभाव की बात सही है। उनकी काव्यानुभूति की संस्कृति और काव्य भाषा की संरचना से साबित होता है कि सूरदास का अपने समय के समाज से, विशेष रूप से किसान जीवन और उसके परिवेश से कितना अंतरंग संबंध है। सूर काव्य में किसान जीवन के कृषि संबंधी अनुभवों को प्रतीकात्मक एवं मुहावरेदार प्रयोग के रूप में भी देखा जा सकता है और कृषि पद्धति की प्रक्रिया को व्यक्त करने वाले पदों के रूप में भी। पशुपालन, दुग्ध और उसके उत्पाद आदि के साथ पूरा ग्रामीण समाज कृष्ण काव्य के सामाजिक आधार के रूप में उभरता है। कृष्ण मथुरा के शासक बनने के लिए गोकुल से चले जाते हैं। इसी बहाने सूर काव्य में शासन और उसका धर्म भी शामिल हो गया है। मैनेजर पांडे मानते हैं कि सूर के काव्य में तत्कालीन शासन व्यवस्था की राजनीति के रूप और अभिप्राय की पहचान है और साथ में जनता के हित की राजनीति की चिंता भी है। इसीलिए लिखा है कि राजधर्म सब भय सूर, जह प्रजा न जाए सत, सताए, न जाए सताए, ये अनीति और अत्याचार से मुक्त राजनीति की मांग है। सामंती युग में प्रजातंत्र की आकांक्षा की अभिव्यक्ति भी है। राम काव्य की तुलना में कृष्ण काव्य अधिक व्यापक सामाजिक आधारों वाला है। उसमें रेला, रेता, पेता, माना, मनसुखा जैसे गोपाल और राधा, लतिका जैसी गोपियाँ हैं, ईश्वर कृष्ण के साथ बराबरी के स्तर पर संवाद करती हैं। इनमें जाति पाति का भेद नहीं है, स्त्री पुरुष का भेद नहीं है। इसके अतिरिक्त रचनाकार के स्तर पर कृष्ण काव्य में मीराबाई जैसी कवियत्री और रहीम रसखान नजीर जैसे मुसलमान भी शामिल है। राम काव्य में कोई दलित, स्त्री या मुसलमान स्वर नहीं मिलता है। ये बेसिक अंतर राम काव्य और कृष्ण काव्य के समाज में है। मुक्तिबोध ने इसी राम काव्य की तुलना में कृष्ण काव्य की उल्लेखनीय विशेषता को माना है। निष्कर्ष रूप में मैं ये कह सकता हूँ कि Sagun Bhakti-Kavya में ठोस दार्शनिक सिद्धांत अंतर्निहित है। इन सिद्धांतों का आधार लेकर के भक्ति काव्य व्यापक जन आंदोलन बनने में सफल रहा। उसने सामंती सामाजिक व्यवस्था को जबरदस्त चुनौती दी। राम काव्य अपने दौर के सामंती समाज की आलोचना लेकर आया था। रामराज के रूप में उसने सामंती व्यवस्था का आदर्श प्रस्तुत किया। कृष्ण काव्य में सामाजिक आधार राम काव्य की तुलना में अधिक समावेशी और व्यापक था। उसने वात्सल्य और दाम्पत्य के क्षेत्र में सामंती मूल्यों को चुनौती दी है। सगुण काव्य ने किसानों, स्त्रियों और एक सीमा तक निम्न वर्ग से भी सामाजिक सरोकारों को कायम किया था।